स्टूडेंट्स, ये एक्सरसाइज 4.1 quadratic इक्वेशन का एक्सरसाइज 4.1 है। अब देखिए इसमें फर्स्ट क्वेश्चन ये कह रहा है, check whether the following quadratic equation, check whether the following are quadratic equation. हमें ये बताना है कि सभी quadratic इक्वेशन है या नहीं है। तो quadratic इक्वेशन होने के लिए ना उसकी डिग्री टू होनी चाहिए। अगर डिग्री टू है किसी इक्वेशन का तो हम ये कहेंगे कि वो quadratic इक्वेशन है। तो देखेंगे फर्स्ट पार्ट में, तो ये सॉल्यूशन वन है आपका कि क्वेश्चन दिया हुआ x प्लस वन का whole square is equal to two into x minus three ये दिया हुआ। इसके बारे में बताना है कि ये क्वाड्रेटिक है या नहीं, तो हम इसे पहले सिंप्लीफाई करेंगे। Okay, so x plus one का होल स्क्वायर ये आ जाएगा x square plus two x plus one आ जाएगा, ए प्लस बी का होल स्क्वायर के आइडेंटिटी से ये आ गया। फिर इज इक्वल टू टू से आप एक्स को और माइनस थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे, टू को एक्स से मल्टीप्लाई किया टू एक्स आ गया और two into minus three minus six आ गया। ओके, अब सब सिंप्लीफाई करने के लिए ये आर एच एस वाले टर्म को एल एच एस में लाएंगे, तो ये आ जाएगा x square plus two x plus one और प्लस टू एक्स को इस साइड लाया तो माइनस टू एक्स और माइनस सिक्स को इस साइड लाएंगे प्लस सिक्स, अब इज इक्वल टू ज़ीरो आ गया। अब यहाँ देखिएगा ये प्लस टू एक्स और ये माइनस टू एक्स कैंसिल हो जाएगा। ओके, तो ये आ जाएगा आपका x square one plus six plus seven आ गया इज इक्वल टू ज़ीरो आ गया। अब यहाँ से हम ये ऑलरेडी ये अब सिंपलेस्ट फॉर्म में आ गया, तो यहाँ आप डिग्री हम बता सकते हैं, इसकी जो डिग्री हो जाएगी highest power of the variable which is equal to two आ जाएगा। तो ये अब चूँकि इस इक्वेशन की डिग्री टू है इसलिए ये quadratic इक्वेशन है, तो आंसर में आ जाएगा यस। ओके, उसी तरह सेकेंड पार्ट में है x square minus two x is equal to minus two into x three minus x. तो सोल्यूशन सेकेंड का है x square minus two x is equal to minus two और इंटू थ्री माइनस एक्स। ओके, इसके बारे में बताना है कि ये क्वाड्रेटिक है या नहीं है, तो हम इसे सिंप्लीफाई करेंगे फर्स्ट। तो ये आ जाएगा x square minus two x is equal to minus two को मल्टीप्लाई करेंगे माइनस थ्री से माइनस सिक्स आ जाएगा, माइनस टू को माइनस एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ गया प्लस टू एक्स आ गया। ओके, अब हम minus six plus two x को एल एच एस में लाएंगे तो ये आ गया x square minus two x plus six minus two x is equal to zero आ जाएगा। ओके, अब यहाँ आ गया ये x square minus two x और माइनस टू एक्स, ये आ गया माइनस फोर एक्स आ गया and plus six which is equal to zero आ गया। अब ये सिंपलेस्ट फॉर्म में है, यहाँ इसकी डिग्री आ जाएगी टू आ जाएगी, चूँकि highest power of the x क्या है टू है, तो इसकी डिग्री टू है तो ये quadratic इक्वेशन है, तो आंसर आ जाएगा यस।
अब थर्ड पार्ट देखेंगे। थर्ड पार्ट में x minus two into x plus one is equal to x minus one into x plus three. तो थर्ड पार्ट का सोल्यूशन आ जाएगा, that is दिया हुआ x minus two into x plus one is equal to x minus one और इंटू एक्स प्लस थ्री। इसके बारे में बताना ये क्वाड्रेटिक है या नहीं। तो अब यहाँ हम x को पहले मल्टीप्लाई कर लेंगे x plus one से और फिर माइनस टू को मल्टीप्लाई करना होगा x plus one से। अब now which is equal to, फिर आप x को x plus three से मल्टीप्लाई करेंगे, x into x plus three आ जाएगा। फिर माइनस वन को हम मल्टीप्लाई कर लेंगे x plus three से आ जाएगा। ओके, अब x को जब हम x plus one से मल्टीप्लाई करेंगे ये आ जाएगा एक्स स्क्वायर और ये आ गया x into one that is plus x आ गया। Minus two x, minus two को x से मल्टीप्लाई करेंगे minus two x, minus two को वन से मल्टीप्लाई करेंगे माइनस टू आ गया is equal to x को जब इससे मल्टीप्लाई करेंगे एक्स स्क्वायर आ गया, एक्स को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री एक्स आ जाएगा। माइनस वन से एक्स को मल्टीप्लाई किया माइनस एक्स, माइनस वन को थ्री से मल्टीप्लाई किया तो ये माइनस थ्री आ गया। अब इसे जब हम सिंप्लीफाई करेंगे तो यहाँ देखिएगा ये एक्स स्क्वायर, ओके पहले हम सारे को एल एच एस में ला रहे एक्स स्क्वायर माइनस ये plus x minus two x, तो ये आ जाएगा माइनस एक्स आ जाएगा, फिर minus two is equal to x square आ गया प्लस थ्री एक्स और माइनस एक्स तो प्लस टू एक्स आ जाएगा और ये माइनस थ्री आ गया। अब यहाँ हम ये एक्स स्क्वायर और ये एक्स स्क्वायर कैंसिल हो गया। ओके नो इसको हम अब एल एच एस में लाएंगे तो ये आ गया माइनस एक्स माइनस टू और ये आ जाएगा फिर माइनस टू एक्स आ जाएगा, माइनस थ्री को इस साइड लाएंगे तो plus three is equal to zero आ गया। माइनस एक्स और माइनस टू एक्स ये आ जाएगा minus three x minus two और प्लस थ्री ये आ जाएगा plus one is equal to zero आ गया। ये हमारा सिंपलेस्ट फॉर्म है और यहाँ इसकी डिग्री वन होगी क्योंकि highest power of the x क्या वन है, तो डिग्री वन है इसलिए हम कहेंगे इसका आंसर नो आ जाएगा। ओके, आंसर क्या आ गया, नो आ गया। ये quadratic इक्वेशन नहीं है। इसी तरह फोर्थ पार्ट में है x minus three into two x plus one is equal to x into x plus five. इसके बारे में बताना है कि ये क्वाड्रेटिक है या नहीं है। फिर आप इसे सिंप्लीफाई करेंगे तो x को मल्टीप्लाई कर लिया टू एक्स प्लस वन से और माइनस थ्री को मल्टीप्लाई कर लेंगे टू एक्स प्लस वन से is equal to, अब x जब इससे मल्टीप्लाई करेंगे एक्स स्क्वायर आ जाएगा और x को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस फाइव एक्स आ गया। ओके, अब यहाँ से आ जाएगा ये टू एक्स स्क्वायर, एक्स को जब टू एक्स से मल्टीप्लाई किया एक्स को वन से मल्टीप्लाई करेंगे प्लस एक्स आ जाएगा, फिर minus three into two x minus six और माइनस सिक्स एक्स आ गया, माइनस थ्री को वन से मल्टीप्लाई करेंगे minus three is equal to x square plus five x आ गया।
अब सभी को हम एल एच एस में लाएंगे तो टू एक्स स्क्वायर और ये आएगा प्लस एक्स और माइनस सिक्स एक्स, तो माइनस फाइव एक्स आ गया और फिर ये माइनस थ्री आ गया। अब ये साइड लाएंगे तो ये माइनस एक्स स्क्वायर आ जाएगा प्लस फाइव एक्स ये आ जाएगा minus five x is equal to zero आ गया। अब यहाँ two x square minus x square ये आ जाएगा एक्स स्क्वायर आ गया, माइनस फाइव एक्स और माइनस फाइव एक्स तो माइनस टेन एक्स आ गया और minus three is equal to zero आ गया। ये सिंपलेस्ट फॉर्म में है। अब चूँकि इसकी डिग्री टू है तो इसका जो आंसर आ जाएगा यस it is, answer आ जाएगा yes it is a quadratic equation. उसी ढंग से आप देखेंगे फिफ्थ पार्ट है। ओके, फिफ्थ पार्ट में two x minus one into x minus three is equal to x plus five into x minus one, इसके बारे में बताना कि ये क्वाड्रेटिक है या नहीं है। तो फिफ्थ पार्ट में आ जाएगा ये that is two x minus one और into x minus three is equal to x plus five और इंटू एक्स माइनस वन। तो अब हम यहाँ टू एक्स को मल्टीप्लाई करेंगे एक्स माइनस थ्री से और माइनस वन को मल्टीप्लाई कर लेंगे एक्स माइनस थ्री से इज इक्वल टू एक्स को अब मल्टीप्लाई करेंगे एक्स माइनस वन से प्लस फाइव को मल्टीप्लाई कर लेंगे हम एक्स माइनस वन से। ओके, टू एक्स को जब हम एक्स माइनस थ्री से टू एक्स को जब एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे टू एक्स स्क्वायर आ जाएगा, टू एक्स को माइनस थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे माइनस सिक्स एक्स आ जाएगा। ओके, और फिर माइनस वन को एक्स से जब मल्टीप्लाई करेंगे माइनस एक्स माइनस वन को माइनस थ्री से मल्टीप्लाई किया प्लस थ्री आ गया इज इक्वल टू एक्स को इससे मल्टीप्लाई करेंगे एक्स स्क्वायर एक्स, एक्स को जब माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे माइनस एक्स आ जाएगा। फिर फाइव को जब एक्स से मल्टीप्लाई किया five x five into minus one तो माइनस फाइव आ गया। ओके, अब सारे को अब यहाँ हम सिंप्लीफाई करेंगे two x square minus six x और माइनस वन ये आ जाएगा minus seven x and plus three is equal to x square minus x plus five x ये आ जाएगा प्लस फोर एक्स और फिर माइनस फाइव आ गया। सारे को एल एच एस में लाएंगे that is two x square minus seven x plus three ये आ गया minus x square minus four x और plus five is equal to zero आ गया। ओके, अब two x square minus x square ये आ जाएगा x square minus seven x और minus four x minus eleven x आ गया प्लस थ्री और प्लस फाइव ये आ गया plus eight is equal to zero आ गया। ये सिंपलेस्ट फॉर्म में है, highest power of the variable two है, सो इस कहेंगे degree is equal to two आ जाएगा, सो इसका आंसर यस आ जाएगा। ओके, उसी तरह अब यहाँ नेक्स्ट पार्ट है that is sixth part, x square plus three x plus one is equal to x minus two का होल स्क्वायर। तो यहाँ हम लिख लेंगे x square plus three x plus one is equal to a minus b का होल स्क्वायर, तो ये आ जाएगा आपका x square minus four x और प्लस फोर आ जाएगा, a square minus two a b plus b square से ये आ गया। और यहाँ अब ये एक्स स्क्वायर और ये एक्स स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, फिर आ गया ये प्लस ये थ्री एक्स प्लस वन और माइनस फोर फोर एक्स को इस साइड लाएंगे तो ये आ जाएगा plus four x, plus four को इस साइड लाएंगे तो ये आ जाएगा minus four is equal to zero आ गया। Plus three x plus four x ये आ गया plus seven x, one minus four ये आ गया minus three is equal to zero आ गया। तो highest power of the variable one है, इसलिए degree is equal to one आ गया, देयरफॉर आंसर यस आ गया। Yes it is a quadratic equation. उसी तरह से नेक्स्ट पार्ट है आपका, that is seventh part, two x plus two का whole cube is equal to two x और into x square minus one. तो यहाँ हम ए प्लस बी का होल क्यूब का फॉर्मूला लगाएंगे तो a cube plus b cube plus three a square b, a square b और plus three a b square ये आ गया is equal to two x से जब इसको मल्टीप्लाई किया तो ये टू एक्स को एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई किया टू एक्स क्यूब आ गया, टू एक्स को माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस टू एक्स आ जाएगा। अब यहाँ से आ गया एक्स क्यूब, टू क्यूब का टू पे power cube that is eight आ गया और प्लस थ्री को टू से मल्टीप्लाई किया सिक्स, सिक्स एक्स स्क्वायर आ गया। ओके, अब ये आ जाएगा फिर प्लस थ्री को टू का स्क्वायर फोर हो गया, four into three that is twelve और ये आ गया एक्स आ गया is equal to two x cube और माइनस टू एक्स ये आ गया। सारे को अब हम इसको भी अब एल एच एस में लाएंगे तो x cube plus eight plus six x square plus twelve x minus two x cube और ये आ जाएगा plus two x is equal to zero आ गया। एक्स क्यूब और माइनस टू एक्स क्यूब ये आ जाएगा आपका माइनस एक्स क्यूब। ओके, अब एक्स स्क्वायर का टर्म आ जाएगा प्लस सिक्स एक्स स्क्वायर आ गया, यहाँ प्लस ट्वेल्व एक्स और प्लस टू एक्स तो plus fourteen x, eight okay plus eight is equal to zero आ गया। ये सिंपलेस्ट फॉर्म में है, इसकी डिग्री टू है क्योंकि वेरिएबल पावर थ्री है तो degree is equal to three है, इसलिए ये quadratic इक्वेशन नहीं है, तो नो कर लेंगे। फिर नेक्स्ट पार्ट में आपका x cube minus four x square minus x plus one is equal to x minus two का होल क्यूब है, तो इसे हम फिर लिख लेंगे x cube minus four x square minus x plus one is equal to a minus b का whole cube, a cube minus b cube minus three a b. So three a b के लिए three into a x into two आ गया, इंटू ए माइनस बी से ये आ गया। ओके, अब यहाँ देखेंगे that is ये एक्स क्यूब और ये एक्स क्यूब कैंसिल हो गया, तो ये आ गया minus four x square minus x plus one is equal to minus two का क्यूब ये आ गया आपका that is minus eight आ गया और minus three into two minus six और ये एक्स आ गया और इंटू एक्स माइनस टू आ जाएगा ये। फिर नेक्स्ट आ जाएगा minus four x square minus x plus one is equal to minus eight और इसको जब मल्टीप्लाई करेंगे तो minus six x square minus six x into minus two तो प्लस ट्वेल्व एक्स आ गया। ओके, सभी को आप एल एच एस में लाएंगे तो ये आ गया minus four x square minus x plus one प्लस एट और ये आ जाएगा प्लस सिक्स एक्स स्क्वायर और minus twelve x is equal to zero आ गया। ओके, अब minus four x square plus six square तो प्लस टू एक्स स्क्वायर आ गया, माइनस एक्स और माइनस ट्वेल्व एक्स तो minus thirteen x, one plus eight plus nine is equal to zero आ जाएगा। अब डिग्री यहाँ टू है, देयरफॉर कहेंगे आंसर कर लेंगे इसे यस। ओके, अब देखेंगे सेकेंड क्वेश्चन में है represent the following situation in the form of quadratic equation के फॉर्म में हमसे एक्सप्रेस करना है। तो ये कह रहा the area of the rectangular plot is 528 metre square, the length of the plot is one more than the twice its breadth. Okay, इसे हमें quadratic, quadratic इक्वेशन में एक्सप्रेस करना है। यहाँ से हम रेक्टेंगुलर प्लॉट रेक्टेंगल ड्रॉ कर लिया और इसका ब्रेथ हमने मान लिया एक्स मीटर है। ओके, तो लेंथ के बारे में ये कह रहा है लेंथ जो है, length of the plot is one more than the twice its breadth, तो ये ट्वाइस इट्स ब्रेथ और वन मोर के लिए प्लस वन आ गया, तो यहाँ से ये लेंथ आ गया, ब्रेथ आ गया। अब यहाँ से हम एरिया फाइंड करेंगे और एरिया, एरिया जो दिया हुआ 528, तो हम इसे कह सकते हैं that is x और into two x plus one is equal to five hundred and twenty eight, ये आ गया। एक्स को जब इससे मल्टीप्लाई करेंगे two x square plus x और minus five twenty eight is equal to zero, तो ये जो है ना इस सिचुएशन का ये quadratic इक्वेशन आ गया। ओके, अब नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका that is second part में ये कह रहा था product of two consecutive positive integer is 306, we need, okay, then हमें इसे quadratic इक्वेशन में लाना है। तो कंसेक्यूटिव का इंटीजर हो गया लगातार इंटीजर, तो हम यहाँ पे ले लेंगे let first integer be, let first integer be x ले लेंगे, therefore that is the second integer, so next consecutive integer will be, so यहाँ आ जाएगा that is next consecutive integer will be next consecutive integer that is आ जाएगा आपका x प्लस वन, यहाँ x जो है वो पॉजिटिव है, लेट फर्स्ट पॉजिटिव इंटीजर यहाँ क्या लेंगे, पॉजिटिव इंटीजर भी x, नेक्स्ट कंसेक्यूटिव आ गया x प्लस वन, और दोनों का प्रोडक्ट जो दिया वो 306 दिया हुआ, तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हम ये कह लेंगे x और into x plus one is equal to three hundred and six आ गया। तो यहाँ से जब हमने मल्टीप्लाई किया x square plus x minus three hundred and six is equal to zero, यही इसका quadratic इक्वेशन आ गया। ओके, now third part है आपका that is ओके, इसे भी हमें quadratic इक्वेशन के फॉर्म में एक्सप्रेस करना है, तो देखेंगे solution. Rohan's mother is 26 year older than him, the product of their ages 3 years from now will be 360। Okay, तो इसे आप हमें पहले एज्यूम करना पड़ेगा, let Rohan's age, Rohan's present age हम मानेंगे, present age be x years, therefore Rohan's mother's age, Rohan's mother's present age will be equal to x plus 26 आ जाएगा। ओके, जो कि Rohan's mother is 26 year older than him है। ओके, now next, अब 3 इयर्स फ्रॉम now, ये करा 3 years from now, that is 3 years after, 3 years after हम देखेंगे रोहन्स का एज जो हो जाएगा, Rohan's age will be equal to x plus 3 हो जाएगा, और Rohan's mother's age, Rohan's mother, mother's, Rohan's mother age, okay, Rohan mother's age will be equal to x plus 26 plus 3 which is equal to x plus 29 आ जाएगा। अब दोनों का जो है ना ये प्रोडक्ट दिया हुआ 360, तो हम लिखेंगे according to question that is x plus 3 और into x plus 29 is equal to 306। अब इसे जब मल्टीप्लाई करेंगे x को, x plus 29 आ जाएगा प्लस 3, तो ये आ जाएगा x plus 29 which is equal to 306। x को जब हम इसे मल्टीप्लाई करेंगे x square plus twenty nine x plus three x plus eighty seven minus three hundred and six is equal to zero आ जाएगा। तो यहाँ से आ गया x square twenty nine x plus three x plus thirty two x आ जाएगा, और फिर eighty seven minus three hundred and six तो minus six sixteen minus nine minus sixteen minus seven that is nine आ गया, फिर nine minus eight that is one आ जाएगा और ये टू आ गया। Okay, which is equal to zero. ये 16 और ये 10, ये आ गया इसका quadratic इक्वेशन आ गया, यही आ गया इसका आंसर। अब फोर्थ पार्ट देखेंगे। फोर्थ पार्ट में जो है कह रहा है हमें quadratic इक्वेशन सारे का फॉर्म करना था, तो ये आ जाएगा आपका A train travels distance of 480 kilometer at a uniform speed. If the speed had been 8 kilometer less, then it would have taken 3 hours more to cover the same distance. Okay. तो यहाँ पर स्पीड ऑफ द ट्रेन हम सबसे पहले एज्यूम करेंगे, let the speed of the train be, speed of the train be हम एज्यूम कर लेंगे एक्स किलोमीटर पर आवर, ये ले लेंगे। Okay, x kilometre per hour. अब हम इस केस में डिस्टेंस जो दिया हुआ that is distance is equal to 480 kilometre. Therefore यहाँ से हम कह लेंगे टाइम जो आ जाएगा दैट इज टी वन कह दिया, that is distance upon speed, distance आ गया 480 अपॉन स्पीड आ जाएगा एक्स, ये आ गया। फिर केस टू में ये कह रहा if the speed had been 8 kilometre per hour less, तो दैट इज केस टू में हम ये कह लेंगे new speed will be equal to x minus eight kilometre per hour आ जाएगा, और डिस्टेंस हमारा सेम है that is distance is equal to ये आ गया 480 किलोमीटर। तो इस स्पीड से 480 किलोमीटर ट्रैवल करने में जो वो टाइम आएगा that is time T two is equal to distance upon speed, distance आ गया 480 और अपॉन स्पीड आ गया एक्स माइनस एट। ओके, अब हम ये कह लेंगे अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन ये कह रहा है कि ये जो टाइम होगा वो 3 hours, it would have taken 3 hours more, that is हम ये कह लेंगे T two minus T one is equal to ये क्या आ जाएगा 3 आ जाएगा। अब टी टू के लिए हम लिख लेंगे 480 upon x minus eight minus T one आ जाएगा 480 upon x, 480 upon x is equal to ये 3 आ गया। अब हम एलसीएम लेंगे तो ये एक्स और इंटू एक्स माइनस एट आ जाएगा। एक्स को जब इससे मल्टीप्लाई करेंगे four eighty x minus four eighty और इंटू एक्स माइनस एट आ जाएगा विच इज़ इक्वल टू ये 3 आ गया। अब ये आ जाएगा आपका four eighty x minus four eighty x और ये आ जाएगा प्लस, ये आ जाएगा ज़ीरो, एट एट ज़ा सिक्सटी फोर देन सिक्स, एट फोर ज़ा थर्टी टू और सिक्स, ये आ गया आपका थर्टी एट आ गया। और फिर अपॉन में आ जाएगा ये x square minus eight x which is equal to three upon one. अब जब हम यहाँ फोर एट्टी एक्स ये कैंसिल हो गया तो ये क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे three into x square minus eight x is equal to three eight four zero आ जाएगा। ओके, ये अब इसको हम लिख सकते हैं x square minus eight x is equal to three eight four zero upon three आ जाएगा। तो थ्री वन ज़ा थ्री टू ज़ा सिक्स थ्री एट ज़ा और zero which is equal to one two eight zero आ गया। तो यहाँ से ये आ गया x square minus eight x minus one two eight zero is equal to zero. यही आ गया हमारा required equation of quadratic equation. Okay.